हेलो फ्रेंड्स, आज जो संडे ब्लॉकबस्टर था India Pakistan match Asia cup की सुपर फोर में, तो भाई जैसे उम्मीद किया जा रहा था वैसे ही हुआ। बारिश के कारण ये खेल तो आज पूरा नहीं हो पाया, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं, कल RESERVE DAY है। जी हाँ दोस्तों, वही बहुत जो आलोचना हुआ इस RESERVE DAY को लेकर, जैसे दूसरी टीम जैसे इसका बहुत ही criticism किया है क्योंकि सिर्फ इंडिया पाकिस्तान मैच में क्यों RESERVE DAY रखा गया है। तो छोड़ो उस बात को, आज तो है आलोचना करेंगे जो मैच अभी तक हुआ है, 24.1 ओवर हुआ है, जिसमें bharat ने 147 रन बनाया है दो विकेट खोकर। तो काल बारिश के कारण यही से खेल शुरू होगा जैसे मैच का जैसे रूल है, यानी काल इंडिया 147 पर 2 पर ही अपना बैटिंग शुरू करेगा। दो नॉट आउट बैट्समैन है, जैसे विराट कोहली 8 पर खेल रहा था और kl rahul 17 पर खेल रहा था। तो आज bharat ने पहले टॉस हार गया था और पाकिस्तान के कैप्टन बाबर आजम ने bharat को बैटिंग करने का न्योता दिया था। तो पिच तो सपाट पिच था, इससे पहले जो कोलंबो में जैसे मैच हुआ था कैंडी में, सॉरी इंडिया पाकिस्तान मैच, वैसा नहीं था, एकदम सपाट पिच था। और इसका फ़ायदा उठाते हुए rohit sharma और शुभमन गिल ने भाई क्या धुमधार बैटिंग किया है। स्पेशली शुभमन गिल ने शुरू तो किया था कैप्टन rohit sharma ने, उन्होंने पहली ओवर के आखिरी बॉल पर शाहीन आफरीदी को छक्का लगाया था, फिर एक चौका लगाया था। जैसे सोचा जा रहा था bharat आज अटैकिंग खेलेगा, और दूसरी तरफ ने धीरे धीरे शुभमन गिल ने अपना जो करिश्मा बहुत दिन बाद उन्होंने खेल दिखाया। हालांकि इंडिया पाकिस्तान जो पहली मैच था वो शुभमन के लिए सीनियर लेवल में पहला मैच था, तो उन्होंने बताया इसलिए प्रेशर बहुत था, लेकिन आज उन्होंने खुल के बैटिंग किया है। क्या टैलेंट है इस बच्चे के पास। उन्होंने सिर्फ 52 गेंद पर 58 रन बनाया है, जिसमें 10 चौका है, और शाहीन आफरीदी को बहुत धुलाई किया है। लेकिन जब नासिम शाह ने बॉलिंग करने आया भाई, वो भी क्या अच्छा बॉलिंग किया, इस सपाट पिच में क्या बड़ा बड़ा स्विंग किया। और दो एक बार तो इंडिया तो बच गया था, पहले तो शुभमन गिल भी बच गया था थर्ड मैन पर, उन्होंने जो कैच दिया था शाहीन अफरीदी ने वो नहीं पकड़ सका, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था कैच, 50-50 चांस आप कह सकता है। फिर एक बार और एक बार चांस मिला था, तो नसीम शाह ने इस सपाट पिच में जैसे इतनी स्पीड पर जैसे स्विंग कराया वो भी बहुत काबिल तारीफ था। और कैप्टन रोहित ने उस टाइम को बहुत संभाला, धीरे धीरे, लेकिन फिर जब शादाब खान आया तो उनको बहुत धुलाई किया। एक ही ओवर में उन्होंने दो चौका और एक छक्का लगाया। आज तो कैप्टन ने भाई मानो 49 गेंद पर 56 रन बनाया था, जिसमें छः चौका और चार विशाल छक्का था, जैसे रोहित खेलते हैं, जिसके पास भाई तीन डबल सेंचुरी है। तो आज भी लग रहा था कुछ ऐसा ही कुछ करेगा, लेकिन फिर वही शादाब खान की गेंद पर थोड़ा सा जैसे कैजुअल शॉट लगाया था और उन्होंने भाई आउट हो गया था। बहुत ये हार्ट ब्रेकिंग था। रोहित भी बहुत ही नाखुश था अपने ऊपर। फिर कुछ बाद ही शुभमन गिल ने एक विकेट आउट होकर बाबर आजम ने बहुत ही अच्छा डिसीजन लिया था। उन्होंने फिर शाहीन शाह अफरीदी को बैक कराया था और एक स्लोअर गेंद पर शुभमन गिल ने कवर में आगा सलमान की हाथ उन्होंने कैच दे बैठा। तो फिर विराट कोहली के साथ kl rahul ने पार्टनरशिप बनाया, लेकिन bharat का जो स्कोर था एक समय तो सात था स्कोर, फिर वो एकदम गिर कर छः के करीब आया। तो अभी भी रन रेट 6.08 है, लेकिन लास्ट पाँच ओवर अगर देखे तो सिर्फ 16 रन बने, यानी 3.20। क्योंकि कोहली तो हो सकता है उन्होंने वेदर कंडीशन को देखकर ज़्यादा रिस्क नहीं लिया है, और साथ साथ kl rahul तो इतने दिन बाद आया है और पहली match India Pakistan super four match importance बहुत है, तो थोड़ा बहुत उनका प्रेशर था। हालांकि उन्होंने भी दो चौका लगाया था। तो फिर बारिश आ गया था और बहुत बार इंस्पेक्शन हुआ, लेकिन आज मैच नहीं हो पाया। तो जैसे मैंने पहले बोला कि कल मैच यहीं से शुरू होगा, जैसे 2019 साल में world cup में न्यूजीलैंड और इंडिया के विरुद्ध जो सेमीफाइनल था वैसा ही हुआ था दूसरे दिन, तो कल भी दूसरे दिन वहीं से शुरू होगा। तो देखते हैं, तो स्टार्ट तो मिला है bharat को, क्या वो कैपिटलाइज कर सकता है कि नहीं। ये मैच तो bharat के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट मैच है, जितना होगा इस मैच को। फिर उसके बाद तो sri lanka मैच है, यानी लगातार तीन दिन इंडिया मैदान में उतर रहा है, तो इंडिया के लिए बहुत ही टफ है, लेकिन इस सिचुएशन को तो संभालना पड़ेगा। तो देखते हैं कैप्टन रोहित और उनका जो ब्रिगेड है वो कैसे इस सिचुएशन को हैंडल कर सकते हैं। तो दोस्तों यही था आज का अपडेट। जुड़े रहे चैनल के साथ। वीडियो को अच्छा लगे तो जरूर लाइक कमेंट और शेयर करना। चैनल में नया है तो चैनल में जाकर सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना। तो मुलाकात होगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay happy stay healthy, thank you.